झूठे वादे बंद करो, बंद करो, बंद करो। झूठे वादे बंद करो।
हमारा खुद का ही पैसा है ये, ये कोई हमारे को दान में नहीं दे रहे हैं।
वो सब राजनेताओं की गाड़ियां हैं, डीटीओ आरटीओ की गाड़ियां हैं और इसके अंदर धीरे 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 स्लो पॉइजन दिया जा रहा है। नई कर्मचारी नहीं लेंगे।
जैसे बीजेपी सरकार के साथ में हुआ ना, वैसा इनके साथ में भी हो सकता है।
खमा गणी, मैं गरिमा और आप लोग देख रहे हो झलको जोधपुर। और आज मैं आई गई हूँ, अ, पावटा रे आगे आपा जदे ओवरब्रिज पार करा तो रोडवेज वर्कशॉप है अटे जोधपुर में, वटे मैं आई गई हूँ क्योंकि अटे रोडवेज रा जिका, अ, कर्मचारी है वह धरनो प्रदर्शन कर रहा है। वणी मांग है कि वणे जिको बढ़ियोड़ो डीए है वह वणे नहीं दियो जा रहा है। वणी मांग है कि वणे पूरो सातों वेतन आयोग जिको है वो लागू नहीं कराया जा रहा है। और कई कई वणी दिक्कत है, कई कई वणी समस्या है, क्यों है वह प्रशासन सरकार इतना नाराज, आज आपा इस वीडियो में जानना। कई नाम है आपरो?
महेंद्र सिंह।
अ, आज जो धरनो किर उपलक्ष्य में कर रहे हो?
और तो रोडवेज में कहीं सातों वेतन नहीं लगा रही है सरकार, टाइम में तनख्वाह नहीं दे रही है, बड़ो वो डीए नहीं लगा रही है, नई बसा नहीं ले रही है, नई भर्ती नहीं ले रही है।
हाँ। हाँ। हम्म।
इन वास्ते वो विरोध प्रदर्शन सरकार के खिलाफ।
रिटायरमेंट, रिटायरमेंट कर्मचारी
इरू पहले आप सरकारू बात करी एक नॉर्मल तरीका हो?
बातचीत वही पहले जब बीजेपी सरकार उन टाइम भी हड़ताल करी, स्ट्राइक करी बाईस दिन, उन टाइम भी सरकार सुनाई नहीं करी।
हम्म।
वह सरकार गई, आज सरकार वादो करना ये प्रताप सिंह और सचिन पायलट वहाँ जयपुर हमारी स्ट्राइक की, उन टाइम आया वादो करियो कि हमारी सरकार बनते हम आपकी मांगे मानेंगे, लेकिन ढाई साल हो गए अभी तो उसके ऊपर कोई कार्रवाई उन्होंने नहीं की।
हम्म। हम्म।
इसलिए हमारे पूरे कर्मचारियों में भयंकर आक्रोश है। सातवां वेतन लागू करो, डीए लागू करो, कर्मचारी जो भी मांगे हैं वो मांगे मानी जाए तुरंत।
तो आप मांगा पूरी नहीं हो रही है, इस वजह से आपने कई कई दिक्कत आ रही है।
अब दिक्कत आ रही है, घर परिवार की कर चलाऊँ, पैसा नहीं मिले टाइम आते, जब आदमी रिटायर होगा वहाँ पेंशन नहीं मिले, हम की कर चलाऊँ घर, रोटी खाने नहीं हाबला पड़े बजाय। तो इन वास्ते सरकार मांग है कि जल्दी में जल्दी हमारी मांगा मानो, नहीं तो हड़ताल तक मैं जाऊँगा और गाड़ियाँ बंद भी कराला।
तो अबार आज सा कोरो धरनो दे रहे हो, आज वो हड़ताल नहीं है?
आज हड़ताल नहीं, आज तो एक घंटे मतलब वो प्रदर्शन है, धरना प्रदर्शन है और सत्ताईस अक्टूबर ने हड़ताल भी कार्यक्रम है।
खाली अल्टीमेटम है।
सरकार ने पूरा दे चुका अल्टीमेटम।
अभी पच्चीस छब्बीस तारीख को और हमारा धरना है सुबह ग्यारह बजे से लेके और शाम को चार बजे तक। और उसके बाद में भी अगर ये सरकार की नींद अगर नहीं खुली तो हम आगे बड़ा आंदोलन की ओर और बढ़ेंगे। और सरकार से हम ये निवेदन करना चाहते हैं, जैसे बीजेपी सरकार के साथ में हुआ ना, वैसा इनके साथ में भी हो सकता है। हम वोटर हैं और इनको क्या है कि सरकार से रोडवेज कर्मचारियों और आम जनता से कोई लेना देना नहीं है। उनको तो सिर्फ और सिर्फ रोडवेज की संपत्ति से मतलब है। आज ये कह रहे हैं हम जब बीजेपी सरकार के अंदर पैंतालीस करोड़ रुपए दे रही थी, ठीक है, ये अनुदान के ऊपर, ये अनुदान किस प्रकार का अनुदान है? हमारा खुद का कमाया हुआ है। सैंतालीस प्रकार की तो आप छूट ले रहे हैं और बोल रहे हैं हम आपको अनुदान दे रहे हैं। जनता के, जनता को भ्रमित करके हमारे को बदनाम कर रहे हैं। आम जनता को भाई रोडवेज घाटा में चल रही, ये ऐसा बता बता के हमारे को प्रताड़ित किया जा रहा है। और जबकि हमारा खुद का ही पैसा है ये, ये कोई हमारे को दान में नहीं दे रहे हैं। और उनको तो सिर्फ और सिर्फ रोडवेज की संपत्ति के ऊपर नजर है और कुछ नहीं है इनके पास। हम आगे से आगे और, और बड़ा आंदोलन करेंगे। हमारी अगर मांगे मान ली जाएगी तो ठीक है, नहीं तो जैसे सचिन जी पायलट टोंक में गए थे और उस टाइम पे वहाँ की जनता ने उनको बैक गो बैक गो करके करके विरोध किया था। वहाँ पे भी जाके हमारे रोडवेज कर्मचारियों ने 1500 से 2000 आदमी जाके और वहाँ पे रैली निकाली थी और उनको बड़े बहुमत से जितवाया था। और आगे भी हो सकता है अगर ये हमारी मांगे नहीं मानी तो इनको भी बैक फुट में जाना पड़ेगा।
ये सिंधी कैंप बस स्टैंड पे गए थे और उन्होंने वादा किया था कि हमारी सरकार आ गई तो हम सातवां वेतन आयोग लागू करेंगे, जो डीए बाकी है वो डीए का पेमेंट देंगे। ये हमें परेशान कर रहे हैं। हमारे भाई लोग पा-, पाँच साल हुए रिटायरमेंट बैठे हैं, उनको ग्रेजुटी और जो उनका बकाया पेमेंट है वो भी बाकी है, अभी तक नहीं दिया जा रहा है। और नहीं हमें त-, सैलरी और पेंशन टाइम पे दी जा रही है। ये जून की सैल-, अ, पेंशन तो ये अब दी है दो जुलाई को, और ये जुलाई की अब ऑर्डर किया है कल। ये हालात है इस डिपार्टमेंट।
तो जब जब भी हमने प्रदर्शन किया तो उन्होंने तो टाइम पे वापस सैलरी डाल दी थी। जैसे छः तारीख को हमारा अर्धनग्न का प्रोग्राम था तो उन्होंने जैसे भी अल्टीमेट दिया, हमने प्रोग्राम बनाया तो उस टाइम पे उन्होंने सैलरी डाल दी थी। और कल हमारा सत्रह तारीख को धरना प्रदर्शन था और कल सत्रह तारीख को वापस पेंशन और वेतन दिया था।
इस सरकार से जूझते जूझते करीब साठ लोग रिटायरमेंट कर्मचारी खत्म हो गए। उनको इंतजार है, उनके परिवार को इंतजार है कि उनको पैसा कब मिलेगा। कुछ लोगों ने कोर्ट केस किया तो कोर्ट केस के अंदर भी लंबित होता गया, लंबित होता गया। अब कुछ कर्मचारी मरने के स-, उस लाइन में लगे हुए हैं कि पैसा कब मिलेगा। ये है। और ये सरकार, सरकार की नीयत ये है कि रोडवेज कर्मचारियों को त्रस्त करना और रोडवेज विभाग को बंद करना, ना नई गाड़ियां खरीदनी है, नए नए कर्मचारी लेना है और अवैध वाहन चालू करना है। ये जो लोक सेवा परिवहन की जो बसें चल रही है, रात्रि में जो बसें चल रही हैं वो सब राजनेताओं की गाड़ियां हैं, डीटीओ आरटीओ की गाड़ियां हैं और इसके अंदर धीरे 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 स्लो पॉइजन दिया जा रहा है। नई कर्मचारी नहीं लेंगे, नई गाड़ियां नहीं लिए जाएगी तो स्वतः ही ये एमपी और बिहार की तरह ये रोडवेज खत्म हो जाएगी और आम नागरिक से डबल किराया चौबल किराया लिया जाएगा। आज पिचासी रुपये रोडवेज का किराया है और वो साठ रुपये ले रहे हैं और जब रोडवेज की हड़ताल हो जाती है तो वो डेढ़ सौ रुपये, दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये किराया लेते हैं।
अभी रामदेवरा के अंदर हमारी रोडवेज बसें इतने दिन नहीं चल रही थी और अभी दो तीन दिन से चल रही है। तो हमारे महि-, महिला का रामदेवरा से एक सौ पैंतीस रुपये किराया है और जेंट्स का एक सौ पिचासी रुपये किराया है, जबकि प्राइवेट वाले तीन सौ रुपये किराया ले रहे हैं। रोडवेज, रोडवेज चलेगी तो आम जनता को फायदा होगा। धन्यवाद।
कोरोना काल के अंदर भी हमारे जो साथी है रोडवेज के, उन्होंने जान पे खेल के हमारे जनता को सेवाएं दी थी, लेकिन उस वक्त भी और उस आज के वक्त में भी सरकार के ऊपर इसका कोई असर नहीं पड़ता है। प्राइवेट ऑपरेटर्स ने एक दिन की हड़ताल की थी दो महीने का अपना टैक्स माफ़ करवाने के लिए, उसका एक ही दिन के अंदर निस्तारण करके दो महीने का टैक्स फ्री कर दिया गया। लेकिन हम आज पाँचवें चरण से गुजर रहे हैं, लेकिन आज तक कोई भी मंत्री, परिवहन मंत्री हो चाहे मुख्यमंत्री हो या किसी भी प्रकार का सरकार का नुमाइंदा है, वो हमारे से बात करने के लिए भी नहीं आ रहा है। उनको ये लगता है कि ये करते रहेंगे और हम हमारा काम करते रहेंगे। और ज़्यादा अगर होता है तो, आ, मंत्री जी आते हैं और मीडिया पे बोलते हैं हमने इतने करोड़ दे दिए, इतने लाख दे दिए, लेकिन वो सिर्फ झूठा आश्वासन है।
और मीडिया को बताया जाने वाली बातें हैं। बाकी धरातल पे आज तक इन ढाई साल के अंदर इस गवर्नमेंट ने कुछ भी नहीं किया है।
ये भी है, केंद्र से राजस्थान राज्य को बसें खरीदने के लिए पैसे भी मिले हुए हैं, लेकिन उसको टरकार है धीरे धीरे नीयत, जिससे लगता है सरकार की नीयत साफ नहीं है। और खुला कहना, केंद्र से राज्य को पैसे मिले हुए हैं बसों खरीदने के लिए rajasthan roadways को, लेकिन ये सरकार की नीयतों से ऐसा हो रहा है, गोलमोल उल्लू बना रहे हैं।
झूठे वादे बंद करो, बंद करो, बंद करो। झूठे वादे बंद करो, बंद करो, बंद करो। मुख्यमंत्री होश में आओ, होश में आओ, बात करो। मुख्यमंत्री होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ।
लोग की रोडवेज जिका कर्मचारी है वेणे मायने कितो आक्रोश सरकार ने लेने, वेणे मायने कितो दुख है सरकारी मांगा ने लेने, वादा ने लेने। कहोड़ो कि सरकार वादा करियो है कि दो महीना में एनी हैंग मांग पूरी कर लेला, पर हाल ढाई साल हो गया है सरकार की नहीं करियो है। तो इतो आक्रोश है, इतो वेणे मायने दुख है कि वेणी खुदरी कमाई वेणे नहीं मिल रही है। तो इस वीडियो ने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दो। आप लोग कोई कहना है सरकार इतनी ढिलाई क्यों बरत रही है, आप भी बता सको आप कमेंट सेक्शन में। आप लोग कोई कहना है रोडवेज के बारे में भी, और भी आप कमेंट सेक्शन में बता सको। इस वीडियो ने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो, क्योंकि आप और माने थ्रू ही और वीडियो एनी, अ, लोगारी जी की आवाज़ है वह प्रशासन तक पहुंच सके और अगर एंड लोगारी समस्या और कोई समाधान मिल सके तो इरू अच्छी बात की नहीं हो सकेला। सब्सक्राइब करना मत भूल जाओ झलको जोधपुर चैनल ने। जय हिंद, जय जोधाना।